नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें से प्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पर पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर का लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में लॉन्ग है, जो एक डिटेल्ड एनालिटिकल पर्सनैलिटी को इंडिकेट करता है, जिसके कारण हर काम को सोच विचार के करना, अपने आप को प्री प्लान रखना, लाइफ में एक एक स्टेप फूक फूक करके रखना, ये सारे के सारे कॉम्बिनेशन आपके अंदर रहेंगे। और इस कंडीशन में सारी चीज़ें परफेक्ट रहेगी, क्योंकि कोई भी काम करेंगे अपनी ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डालेंगे, परफेक्शन हर काम में आपके देखने को तकरीबन मिलेगा। लेकिन इसमें क्या रहता है कि डिसीजंस लेने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हैं, तो कई मरतबा जब हाथ से समय निकल जाता है तब डिसीजंस लेते हुए पाए जाते हैं, थोड़ा डिटेल में चल जाते हैं तो ओवर थिंकिंग भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप अगर इन सारी चीज़ों पर सिर्फ दो या तीन चीज़ों पर अगर कवर कर लें, जैसे कि डिसीजंस प्रोमिनेंट लीजिए थोड़ा कम समय में और ओवर थिंकिंग नेगेटिव थिंकिंग से बचिए, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल लाइफ में देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो लिटिल फिंगर है उसकी लेंथ थोड़ी सी शॉर्ट आ रही है, तो इस कंडीशन में कम्युनिकेशन थोड़ा अफेक्टेड रहता है, जैसे स्ट्रेंजर अथवा अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट महसूस होना, और ये स्टेज फियर भी थोड़ा देता है। पब्लिक स्पीकिंग जो स्किल है थोड़ी सी वीक इस कंडीशन में देखने को मिलती है। वहीं देखेंगे थर्ड और फर्स्ट फिंगर की लेंथ में, तो फर्स्ट फिंगर की लेंथ स्ट्रांगली रिएक्ट कर रही है। फर्स्ट फिंगर थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है, इस कंडीशन में कभी किसी प्रकार की जिम्मेदार जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते हैं, और इस कंडीशन में as a leader, adviser, guider, consultant, teacher और प्रोफेशनली टॉप लेवल मैनेजमेंट में खासकर देखने को मिलता है। अब वो कब समय आएगा जिसमें आप टॉप लेवल मैनेजमेंट में रहेंगे या हाथ के हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा रहेगी, वो भी palm reading ओवरऑल के दौरान में जजमेंट लिया जाएगा। बाकी यहाँ पर ऐसा है कि आपका जो फर्स्ट फिंगर है प्योर इंडिपेंडेंट है, आपका जो थॉट्स है बिल्कुल अलग है, आप अपने थॉट्स को सेक्रीफाइस नहीं करते किसी के रिगार्डिंग, कि किसी के थिंकिंग के रिगार्डिंग, इसलिए ये थोड़ा डोमिनेटिंग नेचर भी यहाँ पर देता दिख रहा है। फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखा फ्रेंडली नेचर, मिलनसार स्वभाव को दर्शाती है, जिसके कारण हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढालना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध ठीक जो है तकरीबन बना के मेंटेन करके चलना, लेकिन थोड़ी हल्की हल्की सी आड़ी रेखा रिश्तों में थोड़ा मनमुटाव भी देती है, लेकिन सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला अच्छी है आपके हथेली में, तो अंततः अपने रिश्तों को अच्छे से मेंटेन कर पाने में सक्षम रहेंगे। फिंगर के जो नोट्स वो डेवलप क्लियर कट नहीं है, कंफ्यूजिंग माइंडसेट ये देता है, डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस की सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने में। फेलेंजेस यहाँ डेवलप ठीक है, इंटरनल मास की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता इसमें ठीक देखने को मिलता है। वहीं जो थंब का साइज है शॉर्ट है, टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, और जहाँ थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ मांसल थोड़ा सा कम दिख रहा है, तो फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, समय परिस्थिति के अनुसार अपने डिसीजंस या प्लानिंग के अंदर चेंजेस भी कर पाएंगे। यव का चिन्ह है, ओपन है, पैसा आएगा जीवन में लेकिन रुकने नहीं वाला है, इसलिए इन्वेस्टमेंट करते रहें, कहीं ना कहीं पैसा फंसाते रहें ताकि पैसे का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होते देखने को मिले। पाम का जो साइज़ है वो स्क्वेरेशन में कन्वर्ट हो रहा है, जो एक हार्ड वर्किंग नेचर को दर्शाता है। तो मेहनत में किसी प्रकार से कोई कमी नहीं रहती है, और वैसे भी रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर है, आप बहुत बड़े पद पर पहुंचने वाले रहेंगे कुछ समय के अंतराल में।
अब गुरु के ऊपर हम बात करते हैं तो गुरु के ऊपर आपकी माइंड लाइन से प्रोग्रेस लाइन निकली हुई है, सिर्फ माइंड लाइन से। तो इस कंडीशन में लर्निंग हैबिट बहुत अच्छी रहती है, कुछ ना कुछ सीखते रहना, अपने ज्ञान को बढ़ाते रहना और बहुत जल्दी कोई भी चीज़ याद कर लेना, ये भी देखने को मिलता है। बहुत एम्बिशियस नेचर ये डेफिनेटली देता है। मेंटेलिटी बहुत हाई सेट रहती है, कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते अपने मेंटेलिटी या स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के रिगार्डिंग, और ये लाइफ में आपको कंटिन्यू ग्रोथ देगा, कभी हार नहीं मानेंगे। जुनूनियत इस कंडीशन में अच्छी रहती है, इसलिए जो भी एक बार ठाना वो करके दिखाएंगे। इसलिए फ्लेक्सिबिलिटी भी है, लेकिन ज़िद्दीपन ये आपको यहाँ पर ज़्यादा देगा। वहीं हल्की हल्की सी आड़ी रेखा इस बात को दर्शाती है कि आपका जो रुझान ध्यान है अपने काम के प्रति ज़्यादा है, अपने धर्म के प्रति ज़्यादा है, अपने सोशल वर्क के प्रति ज़्यादा है। इस कंडीशन में दानवीर किस्म का भी व्यक्तित्व होता है, सामने हाथ कोई भी फैला दे उसको खाली हाथ जाने नहीं देंगे, यानी हेल्पिंग नेचर भी होता है। और सोशल वर्क करना या धर्म कर्म के अंतर्गत दान धर्म करना, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं। दो रेखा है, double source of earning life में डेफिनेटली क्रिएट होगा आपका। और अगर पार्टनर के विषय में बात करें, यानी आपके मैरिड लाइफ के विषय में, तो यार यहाँ देख सकते हैं आप कि यहाँ पर आपके जो है क्रॉस का साइन भी अवेलेबल इसी कंडीशन में हो रहा है। तो इस कंडीशन में ये जो है सक्सेसफुल मैरिड लाइफ को इंडिकेट करता है और लव कम अरेंज के इंडिकेशन थोड़े से ये ज़्यादा यहाँ पर दे रहा है। तो इसलिए मैरिड लाइफ आपका बहुत फ्रूटफुल बेनिफिशियल रिस्पॉन्ड करता दिख रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग। सैटर्न के विषय में चर्चा किया जाए तो सैटर्न पर देख सकते हैं कि हल्की हल्की सी रेखा है, थोड़ा ये माइंड डाइवर्ट करती रहती है। इस कंडीशन में मल्टीटास्किंग नेचर हो जाता है, एक समय पर एक से ज़्यादा काम करना, अपने आप को कई सारे कार्यों में लिप्त रखना। तो लाइफ में सारे गोल्स डिज़ायर कंप्लीट होंगे लेकिन सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाएगा। थोड़ा सा फ्लुएंसी आपके काम में आपको लाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपकी जो भाग्य रेखा है वो उसकी स्थिति बिल्कुल ठीक चल रही है, लेकिन इसमें फिर धीरे धीरे से रुक रुक करके फिर आपकी भाग्य रेखा चलने लग रही है। तो क्या होता है कि जब व्यक्ति का रुझान ध्यान एक से ज़्यादा चीज़ों में लगा रहता है और काम फिर अटक अटक के होते हैं, तो भाग्य रेखा भी इन्फ्लुएंस ज़्यादा होने लगती है। फिर लाइफ में सारे काम तो बनते लेकिन संतुष्टि नहीं मिलता, और अगर संतुष्टि ना मिले तो फिर उस काम का मज़ा ही क्या है। तो इसीलिए भाग्य है आपके हथेली में, किस्मत का साथ मिलेगा, लेकिन फोकस आपको अच्छा रखना पड़ेगा, डिज़ायर थोड़े जो है कंट्रोल्ड रखने पड़ेंगे। ये बिल्कुल भी नहीं कहा जा रहा कि आप डिज़ायर को ख़त्म कर दीजिए, लेकिन जब एक पूरा हो तभी दूसरा करें, क्योंकि आपका लिटिल फिंगर भी जो है इसी पर सपोर्ट कर रहा है। उसके बाद अगर बात करें तो अभी अराउंड 28 का एज होने को आएगा, और अभी क्या हो रहा है कि इसमें जो आपकी मरकरी लाइन है वो भी निकलना प्रारंभ हो रही है। तो मरकरी लाइन का काम है अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ाना, वर्कलोड को बढ़ाना। तो उम्र तकरीबन 30 के एज तक आते आते लाइफ में जो है पूर्णतः स्टेबल करियर वाइज हो जाने वाले रहेंगे। इवन आपके अंदर स्किल्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, मरकरी लाइन स्किल देती है, स्पेशलाइजेशन देती है। तो ये फॉर्मेशन फिलहाल के लिए बहुत अच्छा दिखा। इसके बाद आपके हथेली में फेट लक लाइन से ही सूर्य रेखा भी निकल रही है, जो नेम रिस्पेक्ट को बढ़ाती है। इसीलिए आपके हथेली में जो सूर्य रेखा है वो बाहरी मंगल से भी शुरू हो रहा है। बाहरी मंगल से झुक करके, ये बाहरी मंगल है, यहाँ से झुक करके जब सूर्य रेखा प्रारंभ होती है बहुत ज़्यादा पराक्रमी बनाता है, मेहनती बनाता है, हार नहीं मानते हैं, जुनूनियत, साहस, हौसला बहुत खतरनाक देखने को मिलता है, मतलब अच्छा देखने को मिलता है। आप जैसे जातक एक बार उठ करके सारे काम खत्म कर देते हैं, इस प्रकार का नेचर रखने वाले होते हैं और कंटिन्यू वर्क करने की कैपेबिलिटी इस कंडीशन में देखने को मिलता है। कभी किसी काम से भागते नहीं हैं। तो इसे पूर्व पुण्य रेखा भी कहते हैं, जो कि एक डेडिकेशन को इंडिकेट करता है वर्क के प्रति, और यही वो रीज़न रहेगा जिससे आप अपने खुद के दम पर अपना नाम, इज्जत, शोहरत अथवा सफल, जिसके अंतर्गत प्रॉपर्टी या प्रॉस्पेरिटी और जॉब सेटिस्फेक्शन, स्टेबिलिटी जैसी चीज़ों को हासिल कर पाएंगे। इस सूर्य में ज़्यादा कोई कमी है नहीं, बहुत अच्छी बात है। ब्रांचेस इसमें से ऊपर की तरफ ही निकल रहे तो और ज़्यादा अवसर आएंगे आपको बड़े बड़े जगह काम करने के। बड़े जगह मतलब वो होते हैं जो कि जन्म स्थान से दूर हो जाएं या कोई बड़े यहाँ कंपनी के अंदर या किसी एक प्रकार से रेस्टोरेंट के अंदर और अच्छे तरीके से आपको अपॉर्चुनिटी मिले, यानी बड़े प्लेसेस पे जहाँ पर वैल्यू ज़्यादा है वहाँ पर आपको अवसर मिलने के चांसेस भी ये सूर्य दर्शा रहा है। तो ये फॉर्मेशन तो बहुत बढ़िया दिखा आपके पाम में। बीच की इस रेखा को विद्या रेखा कहते हैं। आपके द्वारा दिया गया एडवाइस सजेशन दूसरों को काम डेफिनेटली आने वाला रहेगा। मरकरी की स्थिति पर एक से अत्यधिक रेखा मीठी बोली और आकर्षित व्यक्तित्व को दर्शाता है। तो यहाँ जो फिंगर के हमको दोष देखने को मिले थे ये उसको ओवरकम करता दिख रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा ये आपको हिडन टाइप ऑफ नेचर। तो मरकरी का ये फॉर्मेशन आपको लाइफ में रेगुलर लर्निंग हैबिट भी दे, दे रहा है, जो आपके जुपिटर माउंट से भी देखने को मिला था। और इस कंडीशन में इंटेलिजेंसी बढ़ती है, कम्युनिकेशन स्किल्स स्ट्रांग होते हैं और कन्विंसिंग स्किल भी स्ट्रांग होता है। तो किस प्रकार से बात करना है, कैसे अपने आप को रिप्रेजेंट करना है, ये सारे जो नॉलेज हैं कम्युनिकेशंस के रिगार्डिंग, वर्क मैनेजमेंट के रिगार्डिंग, ये लर्न किया आपने, यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है। लेकिन थोड़ा सा हिडन नेचर रहेगा तो मन की पूरी बात को बताने में थोड़ा सा हिचकिचाहट डेफिनेटली रहेगा। हृदय रेखा के अंत में गोपुच की आकृति होना good sense of humour, flirty romantic nature भी देता है। माता पिता के सेवक होते हैं, सॉफ्ट हार्टेड नेचर होता है। और जो आपकी हार्ट लाइन है वो एक सिंपल वे में सैटर्न पर आकर के सबसे पहले ब्रेक ली, तो ये थोड़ा अगेन हिडन नेचर देता है। इस कंडीशन में हर एक व्यक्ति की बात को पूर्णतः ज्ञात कर लेंगे, अपनी मन की पूरी बात या अपनी पूरी बात जो है नहीं बताते हैं आमतौर पे। फिर ओवरलैप करके रेखा जुपिटर पे जा रही है, थोड़ा इमोशनल नेचर देगा। और एक शाखा एकदम गुरु पर कनेक्ट हो रही है, इवन मंगल से भी कुछ शाखाएं आ रही जो थोड़ा सा एग्रेसिव नेचर दे रहा है उम्र 21 एंड 22 तक। लेकिन अगर बेसिकली बात करें तो आप यहाँ पर प्रैक्टिकल नेचर के ज़्यादा हैं। बैलेंसिंग नेचर इसे हम कहते हैं, जिसमें समय परिस्थिति के अनुसार इमोशंस फीलिंग्स को एडजस्ट कर लेते हैं, लेकिन देखा जाए तो प्रैक्टिकल लॉजिकल पर्सनैलिटी में आप ज़्यादा यहाँ देखने को मिल रहे हैं। इसीलिए आपके अंदर situation handling capacity, relation maintain करने की कैपेसिटी, अपने इमोशंस को एडजस्ट करने तक की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा अच्छी रहने वाली रहेगी। और अगर हेल्थ के रिगार्डिंग बात करें तो कोई यहाँ डिफिकल्टीज या ट्रबल बेसिकली शो नहीं हो रहा है। लाइफ लाइन और माइंड लाइन जब एक साथ चलता है लंबे समय तक तो ज़्यादा इंडिपेंडेंसी नहीं मिलती, जो आपको 21 के एज तक चला। फिर एक आइलैंड का फॉर्मेशन हुआ तो स्ट्रेसेस यानी फाइट करना भी पड़ गया घर में मेंटली इंडिपेंडेंसी के लिए।
क्योंकि ये फाइट कराता है। आइलैंड का फॉर्मेशन मेंटल स्ट्रेस या प्रेशर किसी न किसी कारण से देता है, और जब लाइफ लाइन से मर्ज हो तो फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग ही स्ट्रेसेस आते हैं। तो 22 के बाद में माइंड लाइन इंडिपेंडेंट हुआ, पहले तो डिक्लाइन हुआ हल्का, जो डीप थिंकर बनाया, देन आफ्टर ओवरलैप करके एक रेखा आगे की ओर बढ़ गई और ये उम्र है आपकी 26 एंड 28। इस उम्र में बहुत ज़्यादा आपने जो है लर्निंग किया और अब मेंटल स्टेबिलिटी पूरी की पूरी प्योर देखने को मिल रही है। स्ट्रेट माइंड लाइन बहुत अच्छी मानी जाती है। जितने भी विद्वान लोग होते हैं या हुए हैं या हो रहे हैं, जितने भी सक्सेसफुल पीपल्स हैं, उनमें से 90% अबव लोगों को के हाथ में स्ट्रेट माइंड लाइन होती है, क्योंकि ये straight forward type of personality को दर्शाता है। To the point, straight forward nature रखना, good sense of humour, logical strength अच्छी रखना, सिचुएशन हैंडलिंग कैपेसिटी स्ट्रॉन्ग होना, मेमोरी शार्प होना। तो इस कंडीशन में जब लाइफ में प्रेशर, स्ट्रेसेस या चैलेंजेस आते हैं तो ऐसा नहीं है कि घबरा करके पीछे भाग रहे हैं, उसका सामना कर रहे हैं। समय के अनुसार अपने आप को दबा भी रहे हैं तो खुल करके सामने भी आ रहे हैं। तो ये माइंड लाइन लाइफ में कभी भी बेसिकली आपको हार मानने तो नहीं देगा और कंटिन्यू ग्रोथ भी देगा, क्योंकि इस माइंड लाइन में से मल्टीपल आपके जो है मरकरी लाइन निकलते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है। हालांकि थोड़ा लेट ये इंडिकेशन दे रहा है, 36 का ये एज दिखा रहा है कंटिन्यू फिर, लेकिन 36 का एज से भी आपको ट्रिमेंडस सक्सेस मिलने वाला है और अर्निंग कैपेसिटी तो बहुत अच्छी होने वाली है, क्योंकि हल्का हल्का सा मन जो है ट्रायंगल का फॉर्मेशन भी क्रिएट हो रहा है माइंड लाइन के ऊपर। तो इस कंडीशन में जो अर्निंग कैपेसिटी बहुत इंप्रूव होते हुए देखने को मिलता है। लाइफ लाइन के ऊपर बात करेंगे तो लाइफ लाइन का फॉर्मेशन यहाँ पर बाहर की तरफ झुक रहा है, तो इस कंडीशन में ट्रैवलिंग का योग बहुत अच्छा रहता है और आपके फेट लक लाइन में भी फिश सिंबल की आकृति है, तो आपके बर्थ के बाद आपके फैमिली में भी ग्रोथ अच्छा हुआ। आपका हाथ में लक आपका जो है वो आपका नहीं है, वो दूसरों का है। इट मीन्स कि आपके लक से दूसरों को बहुत ज़्यादा या आपके साथ से दूसरों को लाभ बहुत होगा, इसलिए जिस जगह कदम पड़ेंगे वहाँ पर उन्नति होगी। आप ये बहुत अच्छा फॉर्मेशन एक दिखा। दूसरी बात यह है कि आपको धार्मिक रहना भी ज़रूरी है। केतु के क्षेत्र का ये जो है भाग्य रेखा है, तो इस कंडीशन में जितना ज़्यादा धार्मिक रहेंगे, दान धर्म करेंगे या पूजा पाठ करेंगे, और ज़्यादा जो है पॉजिटिव वाइब्स या एक प्रकार से सडन गेन और प्रोग्रेस लाइफ में आपको भी देखने को मिलेगा। इसलिए मैरिज के बाद तो बहुत ग्रोथ है आपके हथेली में। मरकरी लाइन जो निकल रही है ये स्वास्थ्य सुधारती है, लर्निंग इंप्रूव करती है, अर्निंग कैपेसिटी इंप्रूव करती है। Money triangle का फॉर्मेशन फिलहाल इतना स्ट्रांगली रिएक्ट नहीं कर रहा है क्योंकि एक हल्का सा यहाँ आइलैंड का फॉर्मेशन भी बना, इसलिए इन्वेस्टमेंट करते रहें, वो आपके लिए ज़्यादा ठीक रहेगा। लाइफ लाइन में स्ट्रेसेस आने के अभी और भी चांसेस है, जैसे कि यहाँ पर 32 के एज में, 35 के एज में, बट उस समय जो है सपोर्टिव लाइन हल्की हल्की सी क्रिएटेड है, जो कि आपके स्पाउस को या बाहरी दुनिया लोगों के सपोर्ट को दर्शा रहा है, जिससे स्ट्रेस वरीज कम रहेगा। जल्दबाजी, एग्रेशन, फ्रस्ट्रेशन में कोई भी डिसीजन लेने से बचें, क्योंकि मंगल थोड़ा नेगेटिव असर दे रहा है। आउटर मार्स डेवलप ठीक है तो मेंटली स्ट्रॉन्ग रहेंगे। शुक्र भी वेल सेटल है, जो लग्जरियस लाइफ का मेन कारक है। ये बहुत शौकीन किस्म का नेचर देता है ऐसा शुक्र।
कभी भी अपने fashion, design, beauty, standard of living और लग्जरीज कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे किसी भी हालत में। और ये शुक्र शौकीन किस्म का नेचर ऐसा देता है कि बड़े बड़े शौक अरमान रहते हैं जीवन के प्रति, इसलिए स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत ज़्यादा हाई होता रहता है समय के अनुसार, और इसीलिए लग्जरी कार, बंगलो और बहुत यूनिक चॉइस भी इवन ये देता है। बस आपको थोड़ा स्ट्रेसेस रहेगा तो फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग ही रहेगा, क्योंकि यहाँ से जो रेखाएं निकल रही हैं ये लाइफ लाइन को भी जो है टच कर रही हैं, तो ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग से बचेगा इस कंडीशन में अगेन। और बाकी तो ये शुक्र बहुत फ्रूटफुल रिस्पॉन्स कर रहा है, तो मेरी लाइफ तो आपकी ओवरऑल अच्छी रहने वाली है, क्योंकि जुपिटर भी यहाँ पर आपके पॉजिटिव रिस्पॉन्ड किए थे। चंद्र के ऊपर देखेंगे तो ये जो रेखा देख पा रहे हैं आप यहाँ पर, तो ये रेखाएं अच्छी होती है क्योंकि इस कंडीशन में ओवरसीज वर्क करने के बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं। दूसरी बात, यहाँ फिर जो ये रेखाएं हैं ये थोड़ा सा ध्यान भटकाती है, ये वाली रेखाएं। बाकी आपका जो है फॉरेन जाने के चांसेस या बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग के चांसेस पाम में बहुत स्ट्रांगली अवेलेबल हैं। और यहाँ देख सकते हैं कि एक स्क्वायर का साइन बना हुआ है, ये स्क्वायर का साइन प्रॉपर्टी दिलाता है, क्योंकि मंगल का क्षेत्र है वो तो भूमि का कारक है, प्रॉपर्टी डेफिनेटली बनती है। कब बनेगी वो? तकरीबन 42 के एज तक आते आते, इवन जस्ट मैरिज के बाद भी वो बनने के उसके चांसेस ब्राइट हैं। यहाँ देख सकते हैं कि फेट luckline जो है थोड़ा रुक रुक करके लेफ्ट हैंड में भी चल रही है। आपको कंटिन्यू अपने काम में डेफिनेटली करना चाहिए। मरकरी तो बहुत अच्छा जा रहा है, तो इस कंडीशन में इंडिपेंडेंसी या वर्क कैपेसिटी बहुत स्ट्रांग होने वाली रहेगी, आपकी अर्निंग कैपेसिटी डेफिनेटली बढ़ते रहेगी। इवन जो स्किल्स है या स्पेशलाइजेशन है आपके वर्क में डेफिनेटली आएगा, क्योंकि मरकरी अच्छा जा रहा है, तो इसलिए कोई भी डिफिकल्टीज ऐसे मेजरली करियर वाइज तो यहाँ नहीं है। और ओवरऑल अगर लाइफ के अकॉर्डिंगली बात करें तो मैरिज के बाद तो लाइफ में बहुत हद तक स्टेबिलिटी आ रहा है आपके। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।